Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, अगर आप अपने लिए नया या पुराना टू व्हीलर लेने की सोच रहे हो और इस बात को लेकर कंफ्यूज हो कि आपको MOTORCYCLE लेना चाहिए या फिर SCOOTER लेना चाहिए, तो आगे इस वीडियो में मैं 15 अलग-अलग पॉइंट्स पे इन दोनों ही टाइप के टू व्हीलर्स को कंपेयर करूंगा और आपको बताऊंगा किन पॉइंट्स पे MOTORCYCLE बेहतर होता है और किन किन पॉइंट्स पे SCOOTER बेहतर होता है, ताकि आप अपने प्रेफरेंस के हिसाब से अपने लिए सही टू व्हीलर चुन सके। तो वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। अब फ्रेंड्स, कंपैरिजन शुरू करने से पहले मैं क्लियर कर दूं कि चूंकि जो SCOOTER होता है वो हार्डली 100, 110 सीसी, 125 सीसी या बहुत ज़्यादा 150 सीसी तक का ही आता है, तो मैं 150 सीसी तक के SCOOTER को ध्यान में रखते हुए 150 सीसी के बाइक के साथ उसे कंपेयर करूंगा, क्योंकि अगर 150 सीसी का SCOOTER और 400 सीसी के बाइक से कंपेयर करें तो कोई मतलब बनता ही नहीं है। तो कंपैरिजन का जो सबसे पहला पॉइंट है वो है राइडिंग कंडीशन। तो आपको पहले ये इंश्योर करना है, ये देख लेना है कि आप अपनी टू व्हीलर को किस एरिया में कहां पर चलाने वाले हो। अगर आप सिटी में चलाने वाले हो और आपके एरिया में ट्रैफिक ज़्यादा होता है तो मैं अपनी तरफ से आपको सजेस्ट करूंगा कि आपको scooters के साथ जाना चाहिए, क्योंकि SCOOTER में गियर्स नहीं होते या फिर मैनुअली क्लच वगैरह को नहीं दबाना पड़ता है, इसलिए ट्रैफिक वाले एरिया में, भीड़ भाड़ वाले एरिया में scooters को चलाना ज़्यादा ईजी होता है, ज़्यादा कंफर्टेबल होता है और कम थकाने वाला होता है। फिर भी अगर आपको एक्सपीरियंस ज़्यादा है टू व्हीलर्स में तो आप बाइक के साथ भी जा सकते हो, लेकिन हाँ, अगर आप वैसे एरिया में चलाना चाहते हो ज़्यादा जहाँ पे highway हो या फिर जहां पे ट्रैफिक कम हो, तो उन एरियाज के लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आपको MOTORCYCLE को चुनना चाहिए। अगला जो पॉइंट है वो है Power एंड Performance. अब चूंकि SCOOTER में क्या दिक्कत आता है कि वहां पे मैनुअल जो हमारा गियर बॉक्स नहीं होता है, वहां पे सीवीटी यानी कि कंटिन्यूअस वेरिएबल ट्रांसमिशन होता है, जिस वजह से जो इंजन है उसके ऊपर भी लोड ज़्यादा पड़ता है और इस वजह से क्या होता है कि कम Torque प्रोड्यूस होने की वजह से जो Power या Performance जो है वो SCOOTER में कम देखने को मिलता है। आसान लफ्जों में कहे तो स्पीड भी अगर आप कंपेयर करोगे कि 125 सीसी के SCOOTER को 125 सीसी के MOTORCYCLE के साथ, तो MOTORCYCLE में आपको स्पीड वगैरह ज़्यादा देखने को मिलेगा, Handling भी बेहतर देखने को मिल जाएगा। तो ये भी पॉइंट आप कंसीडर जरूर कर ले। अगला जो पॉइंट है वो है राइडिंग एक्सपीरियंस। तो मैं आपको बताऊं कि अगर अपने टू व्हीलर को आप ज़्यादा हाई स्पीड में चलाने वाले हो और ऐसा सोच रहे हो तो उसमें आपको राइडिंग एक्सपीरियंस जो है वो motorcycles के साथ बेहतर मिलने वाला है, क्योंकि MOTORCYCLE में वाइब्रेशन नहीं होता है या कम होता है हाई स्पीड में। अब SCOOTER के साथ क्या है कि चाहे आप 40-50 चलाओ या 60-70 चलाओ, आपको ज़्यादा वाइब्रेशन देखने को मिलेगा, राइडिंग एक्सपीरियंस उतना स्मूथ नहीं होगा। इसलिए नहीं होगा क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया कि सीवीटी ट्रांसमिशन होता है scooters में, इसलिए इंजन के ऊपर में जोर ज़्यादा पड़ता है, इंजन ज़्यादा वाइब्रेट करता है और जो हैंडल बार होता है वो भी बॉडी के साथ सटा हुआ होता है, तो हैंडल बार भी बहुत ज़्यादा वाइब्रेट करता है। इस तरह का कोई भी दिक्कत आपको MOTORCYCLE में नहीं देखने को मिलेगा।
अगला जो पॉइंट है वो है शॉक एब्जॉर्प्शन। अब ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको ये ध्यान देना है कि आप जहाँ पे रहते हो या जहाँ पे अपने टू व्हीलर को चलाने वाले हो वहाँ पे रोड कैसा है। अगर गड्ढे हैं, मिट्टी वाला रोड है, तो वहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि जो MOTORCYCLE का शॉकर का जो वर्क है, जो एफिशिएंसी है, वो ज़्यादा बेहतर होती है। चाहे Normal Suspension हो, नाइट्रॉक्स हो, डुअल सस्पेंशन हो, मोनो सस्पेंशन हो, सब में आपको MOTORCYCLE का Performance जो है वो बेहतर देखने को मिलेगा। गड्ढे वगैरह में जर्क कम लगेगा। Scooter में आपको शॉक एब्जॉर्प्शन उतना बेहतर नहीं मिलेगा और अगर रफ रोड है तो मुश्किल आपका ड्राइविंग एक्सपीरियंस होने वाला है। अगला जो पॉइंट है वो है Stability एंड Handling. अब ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, चूंकि Scooter में चक्के जो है वो छोटे होते हैं, इसके साथ ही जो Tyre होते हैं वो पतले होते हैं, इसलिए Scooter कम स्टेबल होते हैं, इनका Handling मुश्किल होता है। मैं क्लियर कर दूं कि 30, 40, 50 के स्पीड तक की बात मैं नहीं कर रहा हूं, वहां पे तो दोनों ही टाइप का व्हीकल बेहतर है, लेकिन अगर हाई स्पीड की बात हो या बारिश के टाइम की बात हो तो उस टाइम पे MOTORCYCLE का Stability और Handling बहुत बेहतर आपको देखने को मिलेगा। अगला जो पॉइंट है वो है वेट। अब बहुत से लोग वेट को भी कंसिडर करते हैं कि गाड़ी कितनी भारी है, खास करके वैसे लोग जिनका उम्र ज़्यादा हो। तो मैं आपको बताऊं कि Scooter का वेट MOTORCYCLE के मुकाबले कम होता है, इसलिए अगर आप ओल्ड एज वाले आदमी हैं तो आप Scooter को कंसीडर जरूर करें। इसके अलावा Scooter में फ़ायदा क्या हो जाता है कि लड़का लड़की सब इसे चला सकते हैं, तो ये भी एक फ़ायदा हो जाता है। मोस्टली MOTORCYCLE को बॉयज़ या फिर मेंस ही चलाते हैं, तो आप इस चीज़ को भी कंसीडर जरूर कर लें। अगला जो पॉइंट है वो है लगेज स्पेस। अब अगर आप अपने टू व्हीलर को कमर्शियल पर्पस के लिए ख़रीदने की सोच रहे हो तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आपको scooters के साथ जाना चाहिए, क्योंकि scooters में शायद पहली बात तो सीट के नीचे आपको 20 से 21 लीटर के आसपास का लगेज स्पेस मिल जाएगा, तो ये बहुत ही फ़ायदा हो जाता है सामान को रखने के लिए। साथ ही फ्रंट में भी आप सामान रख सकते हो, हुक वगैरह भी दिया होता है वहाँ पे भी रख सकते हो। हेलमेट का भी एक टेंशन नहीं होता है, हेलमेट को भी आप अपने सीट के नीचे जो लगेज स्पेस है वहाँ पे रख सकते हो। तो लगेज के मामले में Scooter बहुत ही बेहतर होता है। हालांकि MOTORCYCLE में भी साइड बाइक लगाया जा सकता है, लेकिन वो देखने में बहुत ही ऑड लगता है और पीछे बैठने वाले पिलियन के लिए मुश्किल हो जाता है। तो लगेज को भी आप कंसिडर कर ले कि आपका प्रेफरेंस है कि नहीं है। अगला जो पॉइंट है वो है लर्निंग एंड राइडिंग। अब आप अपने टू व्हीलर को जो खरीद रहे हो, ये सोच के खरीद रहे हो कि मुझे चलाने सीखना है, तो मैं आपको बताऊं कि लर्निंग और राइडिंग दोनों ही Scooter का आसान होता है। गियर्स, क्लच वगैरह का प्रॉब्लम नहीं होता है, तो आप आसानी से अपने Scooter को चला सकते हैं। अगर जस्ट आपको बाईसाइकिल चलाना आता है तो आप इसे भी चला सकते हैं, थोड़ा सा आपको मेहनत करना पड़ेगा सीखने के लिए। लेकिन वहीं दूसरी तरफ MOTORCYCLE को सीखने के लिए थोड़ा मुश्किल होता है, सीख जाते हैं लोग, बहुत से लोग चलाते भी हैं, लेकिन वहाँ पर आपको गियर, क्लच वगैरह का ध्यान में रखना पड़ता है, तो आप इस पॉइंट को भी ज़रूर से कंसीडर करें। अगला जो पॉइंट है वो है नॉर्मल Maintenace. अब थोड़ा सा कुछ नॉर्मल प्रॉब्लम हो जाए तो Scooter का Maintenace प्रॉब्लम होता है क्योंकि सब कुछ पैक होता है, सीट के नीचे इंजन वगैरह होता है या फ्रंट में सब पैक होता है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ जो हमारा Motorcycle है वहाँ पे फ़ायदा क्या होता है कि सब कुछ एक्सपोज्ड होता है, इंजन वगैरह, वायरिंग वगैरह सब कुछ एक्सपोज्ड होता है। फॉर एग्जांपल स्पार्क प्लग ही चेक करना है या साफ़ करना है तो इसमें करना ज़्यादा आसान होता है, आप अपने से भी कर सकते हो। लेकिन Scooter में Maintenace मुश्किल होता है, कई बार जो Service सेंटर वाले या फिर आपका लोकल गैरेज वाले ज़्यादा भी चार्ज कर लेते हैं, तो आप इसे भी ज़रूर कंसिडर करें। अगला जो पॉइंट है वो है डिज़ाइन। अब मोर और लेस जो Scooter का डिज़ाइन होता है वो सेम ही होता है, 19-20 का फ़र्क होता है लेकिन सेम ही होता है। हालांकि कुछ Scooter है जैसे कि बर्गमन स्ट्रीट वगैरह जिसका डिज़ाइन थोड़ा अलग होता है, लेकिन आपको डिज़ाइन में बहुत ऑप्शन scooters के साथ नहीं मिलेगा। Motorcycle में आपको अलग-अलग कंपनी का अलग-अलग वेरिएंट, अलग-अलग मॉडल में अलग-अलग बहुत सारे डिज़ाइन मिल जाएंगे। तो यहाँ पे डिज़ाइन के मामले में Motorcycle ज़्यादा बेहतर होता है और दिखने में भी बहुत क्लासी होता है। अगला जो पॉइंट है वो है बिल्ड क्वालिटी। अब मोस्टली जो MOTORCYCLE Scooter है उसका जो बॉडी होता है वो फाइबर का बना हुआ होता है। हालांकि एक्टिवा वगैरह का मेटल का भी होता है, लेकिन मेटल फाइबर इस तरह का बॉडी होता है। अब प्रॉब्लम ये आता है कि कभी किसी वजह से अगर Scooter आपका गिर जाए तो क्या होता है, फाइबर बॉडी जल्दी क्रैक कर जाता है, टूट जाता है। नॉर्मल एक्सीडेंट हो जाए, अगल बगल वाली गाड़ी सट भी जाए तो टूटने का डर होता है फाइबर बॉडी में। इस तरह का प्रॉब्लम आपको motorcycles के साथ देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि लेग गार्ड वगैरह बहुत कुछ यहाँ पे सेफ्टी दिया हुआ होता है और मोस्टली पार्ट जो होते हैं वो मेटालिक होते हैं, तो आप इसे भी कंसीडर कर सकते हो। अगला जो पॉइंट है वो है Fuel टैंक की कैपेसिटी। अब अगर आपके पास आप बिजी रहते हो, ज़्यादा टाइम नहीं रहता है, तो मैं आपको बता दूं कि Scooter में इन जनरल 4 लीटर, 5 लीटर, 6 लीटर के आसपास का ही Average Fuel टैंक की कैपेसिटी होती है, जबकि Motorcycle में आप 10, 12, 14 लीटर तक के भी Fuel टैंक कैपेसिटी होती है। तो आप देख लें कि आपके पास टाइम है या बार-बार आप जा सकते हो Petrol पंप, तो फिर आप Scooter के साथ जा सकते हो, नहीं तो फिर आप मेट्रो Motorcycle को भी चुन सकते हो। अगला जो पॉइंट है वो है लाइसेंस। तो लाइसेंस के बारे में मैं बता दूं कि आपको देख लेना कि आपके पास कौन सा लाइसेंस है, क्योंकि Scooter को चलाने के लिए जो विदाउट गियर का लाइसेंस है वो आपका काम में आ जाएगा और Motorcycle को चलाने के लिए आपको विथ गियर का लाइसेंस चाहिए। तो आप देख लें कि आपके पास कौन सा लाइसेंस है, उसके हिसाब से आप अपने लिए टू व्हीलर को चुने। अगला जो पॉइंट है वो है इंजन का साइज, या हम लोग बोल सकते हैं वेराइटी ऑफ इंजन्स का साइज, कितने सीसी का इंजन है। तो इन जनरल आपको scooters के साथ 100, 110, 125, 150 सीसी के आसपास का ही इंजन देखने को मिलता है। ऐसा बिल्कुल नहीं है Motorcycle के साथ 100, 150, 200 से लेकर 1000 से भी ज़्यादा सीसी तक के आपको Motorcycle मिल जाते हैं। तो जो हमारा इंजन का साइज उस हिसाब से Motorcycle में बहुत ज़्यादा ऑप्शन अवेलेबल है। अब आखिरी पॉइंट और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट जो हम सब कंसीडर करते हैं वो है Mileage एंड Cost, अब मैं बताऊं कि चूंकि हम लोग 100, 110, 125 सीसी तक ही चल रहे हैं, तो मैं आपको बताऊं कि इस रेंज में आपको Mileage स्कूटर से तो बेहतर देखने को मिलता ही है, क्योंकि डिज़ाइन थोड़ा कॉम्पैक्ट है, इंजन का साइज़ छोटा है, तो उससे इंजन जो हमारा स्कूटर में तो Fuel एफिशिएंसी या Mileage बेहतर मिलता ही है, लेकिन उसी वेरिएंट में आपको MOTORCYCLE से भी 100, 110, 125 सीसी तक में बहुत बेहतर Mileage MOTORCYCLE से भी मिल जाएगा। तो आपको डिसाइड करना है कि आप किस कंपनी के, किस ब्रांड के, किस मॉडल को चुन रहे हैं, उस अकॉर्डिंग ही Mileage आप अपनी गाड़ी का देख सकते हो और जज कर सकते हो। Cost की बात करें तो कुछ सालों पहले तक अगर आप पूछोगे तो Cost motorcycle, सॉरी, स्कूटर का कम होता था और MOTORCYCLE का ज़्यादा होता था, लेकिन अब ऐसा सीन नहीं है। scooters इतना ज़्यादा पॉपुलर हो गए हैं कि आज के टाइम पे आप देखोगे कि जो स्कूटर का प्राइस है वो 1 लाख, सवा लाख, 1.5 लाख का होता है। तो आपको अपना बजट देखना है कि आपका बजट कौन सा है। आप Cost के हिसाब से या Mileage के हिसाब से इन दोनों को नहीं चुने, उससे पहले जितने मैंने पॉइंट्स बताया आपको उसे कंसिडर करते हुए आप इन दोनों टाइप के टू व्हीलर्स को चुने और आप अपने लिए क्या सही है वो जज कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, I am sure आज का ये कंपैरिजन वीडियो आपको पसंद आया होगा और आप अपने लिए एक सही टू व्हीलर इस वीडियो के मदद से जरूर चुन पाएंगे। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। मिलता है अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.